नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC से एक नई नोटिस जारी हुई है थोड़ी देर पहले और UPSSSC ANM 9212 भर्ती में आज हाई कोर्ट की सुनवाई में क्या हुआ और इसके बाद ज्वाइनिंग की नोटिस कब तक आ सकती है, joining letter को लेकर के विभाग से, और आगे जो है प्रोविजनल की डीबी को लेकर के नोटिस कब तक आ सकती है। सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं UPSSSC से कौन सी नई नोटिस जारी हुई है एक नवंबर 2022। ये नोटिस पहले भी दो बार जारी हुई थी। इसमें जो है मेरिट डाउन करके, कट ऑफ डाउन करके अभ्यर्थियों को शैक्षिक अभिलेख जो अर्हता है उसके वेरिफिकेशन के लिए, डीबी के लिए आप कह लीजिए, डीबी के लिए बुलाया जाता है। लेकिन यहाँ पर अभ्यर्थी न मिल पाने की वजह से बार बार जो है कट ऑफ को डाउन किया जाता है, फिर से अभ्यर्थी बुलाए जाते हैं। और ये तीसरी बार ऐसा लेटर जहाँ तक मुझे जानकारी है, इसमें केवल दो पद हैं। और ये जो पद है आप देखेंगे यहाँ पर विपणन निरीक्षक एवं नीलाम आयोजक, और भर्ती है 2016 की। तो देखिए इस बार अभ्यर्थी मिल पाते हैं या इसमें फिर आगे से नोटिस जारी होती है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि अभ्यर्थियों द्वारा आयोग कार्यालय में प्राप्त कराए गए प्रपत्र शैक्षिक अभिलेखों के परीक्षण के उपरांत पर्याप्त संख्या में हर अभ्यर्थियों द्वारा अनिवार्य शैक्षिक अर्हता संबंधी अभिलेख प्रेषित नहीं किए जाने के कारण समस्त श्रेणी के 67.24% मेरिट तक के अभ्यर्थियों में से अप्राप्त अभ्यर्थियों के प्रपत्र शैक्षिक अभिलेख प्राप्त कर परीक्षण किए जाने का निर्णय लिया गया है। इसके बाद यहाँ पर ANM 9212 भर्ती में आज जो कोर्ट में सुनवाई थी, इलाहाबाद हाई कोर्ट में आरक्षण वाला जो मामला था चौदह चार सौ तिरानवे, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं सीधे जो है नेक्स्ट ईयर की डेट लग गई है, 16 जनवरी 2023 की डेट लग गई है। हमने पहले ही कहा था कि जो आरक्षण वाला मामला है उसमें बहुत ज़्यादा उम्मीद आप नहीं कर सकते हैं या फिर बहुत कम चांस है कि उसमें कुछ हो। और साथ ही साथ देखिए, मैं यहाँ पर किसी को ये नहीं कह रहा हूँ कि आप निराश हो जाएं, संघर्ष करिए, न्याय के लिए संघर्ष करना अच्छी बात होती है। ग्राउंड अगर आपका अच्छा हो तो आपको 100% सफलता मिलनी भी चाहिए। लेकिन जहाँ पर चीज़ें संभव नहीं है या फिर जहाँ पर जो अभी जितने भी आप देखेंगे कोर्ट केसेस पड़े हुए हैं उसमें जो ग्राउंड सही है या फिर जहाँ पर मामले बनते हैं वहाँ पर तो ठीक है, लेकिन जहाँ पर नहीं बनते वहाँ पर कहीं ना कहीं आपका समय, श्रम, पैसा बर्बाद होता है। बाकी न्याय के लिए, संघर्ष के लिए जिनको जैसे उचित लगता है आप कर सकते हैं कोशिश। तो फिलहाल में इसमें नेक्स्ट डेट लग गई है 16 जनवरी की। और इसी के साथ आप सभी को बता दें कि जो कल डेट लगी थी 31 अक्टूबर वाली, उसमें 3 नवंबर की डेट लगी हुई है। और आगे जो भी मामले हैं फिलहाल में भर्ती पर कोई भी प्रभाव नहीं है किसी भी मामले से। और जो लखनऊ बेंच में मामले चल रहे हैं उसमें ईडब्ल्यूएस वाले में अभी तक 100% कन्फर्म नहीं हो सका है कि सरकार डिवीज़न बेंच में जा रही है या फिर आयोग कह लीजिए, सरकार कह लीजिए, एक ही बात है सब, क्योंकि सरकार के ही निर्देश पर सब कुछ होता है। और साथ ही साथ या तो दूसरा ऑप्शन ये है कि उसमें आदेश का अनुपालन किया जाए। कल जो है आयोग की और परिवार कल्याण विभाग की ज्वाइंट मीटिंग थी और उसमें से बिल्कुल निष्कर्ष हम आपको नहीं बता पा रहे हैं, अभी भी पूरी जानकारी नहीं मिल पा रही है। पूरी कोशिश हमारी तरफ से थी कि कोई भी बिल्कुल क्लियर जानकारी आप सभी को दे पाएँ। थोड़ा सा आप सभी धैर्य बनाए रखें। जहाँ तक चीज़ें हमारे बस में होती है वहाँ तक हम पूरी जानकारी आपको देने का प्रयास करते हैं। बाकी हमें बताने के लिए तो बहुत लोगों ने बता रखा है। अब कुछ लोग कह रहे थे कि दो तीन दिन में नोटिस आ जाएगी, कुछ लोग कह रहे थे प्रोविजनल की नोटिस एक नवंबर को आने वाली है, कुछ लोग कह रहे थे कि पाँच को, कुछ लोग छः को, कुछ लोग सात नवंबर को कह रहे थे कि joining letter वितरण होने वाला है। बहुत तरह की चीज़ें हैं, सब लोग अपने अपने स्तर से प्रयास करते हैं कि कुछ सही जानकारी मिले, लेकिन जब तक हमें अपने स्तर से बिल्कुल सही कन्फर्म सूचना प्राप्त नहीं होगी, जानकारी प्राप्त नहीं होगी, तब तक हम आपको कोई भी आगे की अपडेट नहीं दे पाते हैं। तो आप लोग प्लीज़ परेशान मत हुआ करिए, बाकी सब लोग अपने स्तर से कोशिश करिए। अभी जैसे आप देखेंगे मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम हर ज़िले में कहीं ना कहीं होता रहता है। अभी उपचुनाव में भी उनका कार्यक्रम के लिए गए हुए थे, लेकिन उनसे मिलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। वहाँ पे सुरक्षा प्रोटोकॉल से ज्ञापन अगर हम दे करके भी चले आते हैं तो ज्ञापन उन तक पहुँच नहीं पाता। तो उन तक ज्ञापन या फिर सीधे सीधे उन तक अपनी बात पहुँचाने का सबसे जो सही कह सकते हैं कि जो एक रास्ता है, या तो गोरखपुर मंदिर में मुख्यमंत्री जी हों या तो फिर जनता दरबार में उनसे सीधी मुलाकात हो पाए। और दूसरा ये है कि deputy CM Shri Brajesh Pathak sir से जहाँ तक संभव हो उनसे हर संभव मुलाकात करके फिर से उनसे बात की जाए, आयोग में बात की जाए, साथ ही साथ परिवार कल्याण विभाग में जा कर के बात कर सकते हैं। जो भी बहनें लखनऊ के आसपास की हो, कुछ बहनें गई थी कल की डेट में और हमारी उनसे बात भी हुई थी कुछ लोगों से, उसमें कुछ बहनें जो है हमें मैसेज करके, कुछ लोगों ने कमेंट पे भी आप देखेंगे कि उन्होंने बताया हुआ था कि क्या जानकारी मिली है उन्हें। तो दो से तीन दिन में हमें भी उम्मीद है पूरी कि दो से तीन दिन में कोई ना कोई नोटिस जो है आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिल सकती है। और चाहे इसमें ज्वाइनिंग को लेकर के आप समझ लीजिए या फिर प्रोविजनल की डीबी को लेकर के, क्योंकि जो प्रोविजनल वाला या फिर विदहेल्ड वाला जो मामला है, आयोग इन सभी मैटर को जल्द क्लियर करके जो सबकी फाइल है इसी महीने नवंबर में सबकी फाइल विभाग को भेजते हुए आगे जो है ज्वाइनिंग की प्रोसेस की जानी है। और अभी तक जो फ्रेश सेलेक्टेड कैंडिडेट की जो पहले से फाइल विभाग को भेजी जा भेजी गई है या फिर भेजी जा रही है, उसमें जो नियुक्ति पत्र वितरण समारोह होना था अभी तक वही नहीं हो सका है। और joining letter बनने में उसके बाद आगे जो है जिला अलाटमेंट में आदि चीज़ों में थोड़ा समय लगेगा। और आप देखेंगे कि जिला प्रेफरेंस को लेकर के कोई भी स्थिति स्पष्ट न हो पाने की वजह से भी बहुत सारी बहनें परेशान हैं, जो ये चाहती हैं कि उन्हें जो जिला वो चाहती हैं उन्हें वो जिला मिल जाए। बाकी यहाँ पर ज्वाइनिंग हो जितनी जल्दी हो सके, जिला अलाटमेंट आगे भी चलता रहे, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर ज्वाइनिंग होना आवश्यक है। तो हमारी पूरी कोशिश थी कि आज की डेट में कुछ कन्फर्म आप सभी को चीज़ें बता पाएंगे, लेकिन कोई भी कन्फर्म जानकारी प्राप्त नहीं हो सकी। कल अगर कोई जानकारी प्राप्त होगी तो हम आपको बताएंगे वीडियो के माध्यम से, अगर नहीं प्राप्त होगी तो थोड़ा सा आप सभी धैर्य बनाए रखिएगा, वीडियो थोड़ा सा हम लेट करके बनाएंगे जब कोई जानकारी प्राप्त हो सकेगी।
तब तक आप किसी भी तरह की भ्रामक खबरों से बचें। और हमने भी कई लोगों से, कई लोग हमें भी आप देखेंगे मैसेज करके कि भर्ती में रोक लग गया है, स्टे लग गया है, हम सबको समझा नहीं सकते हैं। बाकी चीज़ें सही सबको पता है कि भर्ती में किसी भी तरह की कोई भी रोक नहीं है। और जो भी कोर्ट केसेज अभी ईडब्ल्यूएस वाले मामले में ही आप देखेंगे दो और नई याचिकाएं जो पड़ी थी या पड़ी हैं जिसको लेकर के जानकारी दी गई थी, अब वो याचिका पड़ी है क्या है वो बात की बात है। लेकिन आज आज एक डेली न्यूज़पेपर में खबर मैं देख रहा था, उसमें सेम यही चीज़ें थी। तो उसमें ये होता है कि अगर कहीं पर कोई कोर्ट ऑर्डर होता है तो फिर सेम ग्राउंड पे कुछ और भी मैटर होते हैं तो वहाँ पर भी याचिकाएँ पड़नी शुरू हो जाती हैं। और कुछ लोग पूछ रहे थे कि जो ऑर्डर हुआ है सबके लिए हुआ है या फिर केवल याचियों के लिए, तो ये चीज़ें हम कई बार बता चुके हैं, केवल याचियों के लिए ही कोर्ट ऑर्डर है। अगर आप वीडियो पूरा सुनते होंगे तो आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी, आधा अधूरा सुनेंगे तो आप तक पूरी जानकारी नहीं पहुँच पाती है। तो जो भी कोर्ट ऑर्डर हुआ था वो केवल और केवल याचियों के लिए हुआ था, बाकी लोगों के लिए नहीं हुआ था। सीटें हैं नहीं, फाइनल मेरिट लिस्ट आ सकी है, आ चुकी है। और अगर यही भर्ती शुरुआती स्टेज में होता तो वहाँ पर सभी के लिए वहाँ पे कोर्ट ऑर्डर भी इसी तरह से होते हैं कि भर्ती किस स्टेज में है। और अभी तक जो है शत प्रतिशत ये भी क्लियर नहीं हो सका है कि जो ईडब्ल्यूएस वाला मैटर है सरकार इसमें डिवीजन बेंच में जा रही है या फिर इसमें माननीय कोर्ट के आदेश का अनुपालन किया जाएगा। ज़्यादा चांस इसमें है कि सरकार जो है इसको चैलेंज कर सकती है। बाकी न्याय मिल जाए उन बहनों को तो अच्छा होता, अगर किसी के साथ गलत हुआ है या फिर उनके प्रमाण पत्र सही थे, केवल वहाँ पर डीबी में गलती हुई है या उनके सब कुछ सही थे, उनकी कोई त्रुटि नहीं है, जब उसमें कोर्ट ऑर्डर में आप देखेंगे स्वीकार किया गया है, तो अब उनको सरकार चाहे, नियोक्ता चाहे, आयोग चाहे, विभाग चाहे, तो सीटें जोड़ करके मामलों का निस्तारण किया जा सकता है। तो ठीक है, जो भी जैसे भी आगे की अपडेट होगी आप सभी को बताया जाएगा। तब तक आप लोग परेशान मत होइए, अपने स्तर से अगर आप कुछ प्रयास कर सकते हैं तो ज़रूर कोशिश करते रहें। साथ ही साथ आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें ताकि सभी तक जो है सही और ऑथेंटिक जानकारी पहुंचती रहे। धन्यवाद।